हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ आलू बैंगन की सब्ज़ी, जो बहुत ही झटपट बनकर तैयार होगी, बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। इसे कोई भी आसानी से बना सकता है। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हमें यहाँ सब्ज़ी बनाने के लिए कुकर चाहिए। हम कुकर में सब्ज़ी उबालेंगे। यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। इसको हम चार हिस्सों में इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के करीब बैंगन लिए हैं। ये छोटे वाले बैंगन लेने हैं हमें। इसका ऊपर से ऐसे नाकू उतार के हम इसको और दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। बस हमें ये चेक करना है कि इसमें कोई कीड़ा वगैरह ना हो, हमें चेक करके ही इसको काट लेना है। इस तरह से हम सारे बैंगन ले लेंगे। और यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के ये टमाटर लिए हैं। इसको भी हम ऐसे ही हाफ पीसीज में कट कर लेंगे। बस हमें रफली ही कट करना है इसको। और ये पाँच से छः लहसुन की कलियाँ हैं। और यहाँ पर तीन ये चार मैं हरी मिर्च लूँगी। बाकी की तीन चार हरी मिर्च जो बाकी की मैं सब्ज़ी में डालूँगी कूट करके। और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि नीचे से जले नहीं। बस हमें यहाँ पर हल्का सा पानी ऐड करना है, एक चौथाई गिलास के करीब। और इसको हम कुकर की लीड बंद करके तीन सीटी आने तक इसको पकाएंगे। यहाँ पर जब तक हमारे कुकर से गैस रिलीज़ होगी, हम यहाँ पर तड़के की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने एक चम्मच जो कड़छी भी बोलते हैं, सरसों का तेल या सरसों का तेल का टेस्ट इसमें बड़ा अच्छा आता है। यहाँ पर एक चम्मच जीरा लेंगे, एक चौथाई चम्मच यहाँ पर हींग डालिए, थोड़ी सी हींग डालेंगे हम यहाँ पर। और ये एक बड़ा प्याज यहाँ पर काट करके डाला, बारीक कट करके ही डालिएगा। और इन सबको हम अच्छे से पकाएंगे जब तक कि प्याज का कलर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और ये मैंने तीन हरी मिर्च को और एक इंच अदरक का टुकड़ा को कूट करके लिया है। हम मैंने दोनों को एक साथ कूट लिया था। इनको भी हम प्याज के साथ अच्छे से पकाएंगे। और इसमें हम जैसे ही हमारा प्याज का कलर चेंज होगा, एक चम्मच मैंने ये कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, ये कलर के लिए डाली है। और आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी का ऐड करेंगे और दो चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया आपके पास हरा धनिया है तो वो भी डाल सकते हैं आप इसमें। यहाँ पर मैंने इसलिए ज़्यादा लिया है क्योंकि मेरे पास हरा धनिया नहीं था। और यहाँ पर इनको अच्छे से मसालों को पकाएंगे। यहाँ पर देखिए जो कुकर की गैस भी हमारी रिलीज़ हो गई, इसको खोल करके देखते हैं जो सब्जियाँ हमारी अच्छे से पक चुकी हैं। हम टमाटर का जो छिलका है उसको निकाल के अलग कर देंगे और सब सभी सब्जियों को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। इस तरह से फोड़ लीजिएगा, ज़्यादा मैशर का यूज़ मत कीजिए, रफली ही कर लीजिए क्योंकि सब्जियां हमारी वैसे भी अच्छे से पक चुकी हैं। और यहाँ पर हमारे तब तक मसाले भी पक चुके हैं। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पर लो कर दिया था। अब हम सब्जियाँ जो इसमें ऐड कर देते हैं और इसको हम अच्छे से सब्जियों के साथ मिलाएंगे।
सब्जी को हम यहाँ पर मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और बाकी बचे हुए मसाले भी इसमें हम ऐड करेंगे। अब इसमें यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर करके नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा। और यहाँ पर थोड़ी सी मैं कसूरी मेथी ऐड करूँगी, ये क्रश करके डाल दी है। और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच जो है गरम मसाला ऐड किया है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा क्योंकि हमें गरम मसाला कम ही पसंद है इसलिए कम डाला है। और इसे हम सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम तीन चार मिनट के लिए पकाएंगे जब तक कि थोड़ी सी ग्रेवी जो है सब्ज़ी की गाढ़ी ना हो जाए। तीन चार मिनट बाद देखिए जो सब्ज़ी हमारी पककर तैयार हो गई है। यहाँ पर गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे किया हुआ था। और ये देखिए अब यहाँ पर हम इसको अलग से एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और सर्व कीजिए और बताइए आपको मेरी वीडियो तो आपको कैसी लगी। अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। बाय।